हेलो दोस्तों, नमस्कार। AK online class में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं अजय सर आज आप लोगों के बीच TGT PGT art TGT PGT art से संबंधित प्रैक्टिस सेट चार लेके आया हूं, जिसमें कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कला के दृष्टि से TGT PGT art में पूछे जाते हैं। तो सारे प्रश्न इम्पॉर्टेंट हैं। तो चलते हैं साथियों, इसी की तरह उम्मीद है कि आपकी जो तैयारी है बहुत बेहतर है, बेहतर तरीके से आप लोग तैयारी कर रहे हैं। साथियों, आज इस प्रैक्टिस सेट में जितने भी सारे क्वेश्चन हैं सब वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। इन सभी एक एक प्रश्नों को आप डाउनलोड करते हुए चलेंगे और हमारे साथ इस प्रश्न को आप करते हुए चलिए कि देखिए 125 प्रश्न में आपका कितना प्रश्न सही होता है, किस तरह से, से आपकी तैयारी हुई है या हो रही है। तो चलते हैं दोस्त, विलंब न करते हुए सीधे प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो पहला प्रश्न है साथियों, थोड़ा फास्ट चलेंगे क्योंकि 125 क्वेश्चन है, लंबा क्वेश्चन हो जाता है। तो जहांगीर ने किस चित्रकार को नादिर उल असर की उपाधि से अलंकृत किया था? तो पहला पहला प्रश्न है, आप भी इसको देखिए और अपने नोट्स में हल करते चलिए कि कितना हमारा क्वेश्चन सही हुआ कितना नहीं। तो पहले का आंसर जो होगा दोस्त क्या हो जाएगा, मंसूर। क्या हो जाएगा, मंसूर। जहांगीर ने किस चित्रकार को नादिर उल असर की उपाधि से नवाजा था? वो क्या थे, मंसूर चित्रकार थे। दूसरे प्रश्न की तरफ चलेंगे, सैंधव सभ्यता की खुदाई का काम किस सन में शुरू हुआ? इसका जो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ बाईस से तेईस में, बी वाला ऑप्शन। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलेंगे, मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? तो चारों ऑप्शन आपके बीच दिखाई दे रहा है, तो इसमें से देखिए मोहनजोदड़ो की जो सबसे बड़ी इमारत क्या मानी जाती है दोस्तों, अन्ना गार। आप भी ये प्रश्न जानते होंगे। अगले अगला प्रश्न है, बंगाल का एक अनोखा पुष्प नामक चित्र किस चित्रकार का कृति है? तो चारों ऑप्शन आपके सामने दिख रहा है, इसमें से जल्दी से आप अपने अनुमान से ट्रिक लगाइए। तो देखिए बंगाल का एक अनोखा पुष्प, आप जानते हैं पशु पक्षी या पुष्प से संबंधित जो चित्रकारी करते थे कौन थे, मंसूर। सी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलते हैं, अजंता शैली को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? तो अजंता शैली है, कह रहा है कि अजंता शैली को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा उसको आप ढूंढिए, देखिए कितना आप पानी में है, किस तरह से आपकी तैयारी है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ए, क्या हो जाएगा, तीन। अगला, कला शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था। कला शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग दोस्तों हुआ था ऋग्वेद में। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलते हैं, चित्र सूत्र में रसों की संख्या उल्लेखित है। तो कह रहा है कि चित्र सूत्र में कितने रस बताए गए हैं। तो साथ ही इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा नाइन, यानी कि सी होगा। अगला प्रश्न है, आदि मानव ने अल्प रेखाओं में किसकी अभिव्यक्ति की है? मनोरम व हृदयग्राही, तो देखिए चारों ऑप्शन आपके बीच दिखाई दे रहे हैं आपके सामने स्क्रीन पर। तो देखिए एट प्रश्न का क्या आंसर होगा, तो इसमें जो होगा वो साथियों क्या हो जाएगा, मनोभावों के सशक्त। आदि ने अल्प रेखाओं में किसके व्यक्त किया है, तो मनोभावों के। तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलते हैं। किस रंग की कंपन गति सबसे अधिक होती है? तो कहा है किस रंग की कंपन गति सबसे अधिक होता है, तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्त क्या हो जाएगा, बैंगनी रंग का। अगला चित्र चित्रालयम गैलरी कहाँ स्थित थे? तो चारों ऑप्शन आपके सामने दिखाई दे रहा है। तो चित्रालयम गैलरी जो दोस्त थी वो कहाँ थी? त्रिवेंद्रम थी। प्रश्न को देखिए, जो हो सके आप कमेंट और लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए और अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए अजय के साथ। चलते हैं साथियों, अगला है गगेंद्र नाथ घनवाद के अतिरिक्त किस वाद से प्रभावित थे? तो गगेंद्र नाथ जी थे तो घनवादी चित्र थे, लेकिन घनवादी के साथ साथ ये प्रभाववाद से भी प्रभावित थे। तो सी वाला ऑप्शन सही। अगला है भूपेन खक्कर या खक्कड़ लिखा है, खक्कर का जन्म किस सन में हुआ था? भूपेन खक्कर का जो जन्म हुआ था दोस्त हुआ था आपका 1924 में। तो इसमें जो राइट आंसर होगा दोस्त सी हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं साथियों। कछवाहा शैली तथा ढूढ़ार शैली को और किस नाम से जाना जाता है? तो कह रहा है कछवाहा शैली तथा ढूढ़ार शैली को किस नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा, जयपुर शैली। तो कछवाहा ढूढ़ार शैली को जयपुर शैली के भी नाम से जाना जाता है, सी वाला ऑप्शन। अगला है एलोरा का कैलाश मंदिर। अगला प्रश्न है एलोरा का कैलाश मंदिर बनवाया था, तो किसने बनवाया था? एलोरा का जो कैलाश मंदिर था राष्ट्रकूट शासकों ने बनवाया थे। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। अगला सुप्रसिद्ध चित्र बनी ठनी आधारित है, तो किस शैली से पूछा है? तो बनी ठनी जो चित्र थे साथियों किशनगढ़ से आधारित थे। कहाँ से साथियों? किशनगढ़ शैली से। तो ए ऑप्शन इसका भी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम। अरस्तु ने कला को कहा है, तो अरस्तु जो थे कला को सत्य की अनुकृति कहे थे। तो इसमें जो बी वाला ऑप्शन होगा आपका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न है हमारा, नागर शैली गुजरात में क्या कहलाती है, यानी कि नागर शैली को गुजरात में किस शैली के नाम से जानते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा, लाट शैली। किस शैली से जानते थे? लाट शैली के नाम से। अगला प्रश्न है अबुल फजल के अनुसार अकबर के दरबार में कितने चित्रकार थे? तो अकबर के दरबार में अबुल फजल के अनुसार साथियों सौ चित्रकार थे। कितने चित्रकार थे? सौ। उम्मीद है कि आप प्रश्नों को बेहतर तरीके से समझ रहे होंगे और हल भी कर रहे होंगे। तो लास्ट में अपना कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें कि कितना क्वेश्चन आप लोग हल किए, कितना आपका सही 125 में। अगला इलाहाबाद के किस किले का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था? तो साथियों चारों ऑप्शन है। तो इलाहाबाद के जो किले का निर्माण कराया थे वो राजा कौन थे? अकबर थे। कौन थे भैया? अकबर।
शासक। अगला है, शाहजहां के शासनकाल में निर्मित इमारतों में प्रसिद्ध मयूर सिंहासन किसमें था? तो चारों ऑप्शन दिए गया है, जैसे दीवाने खास, दीवाने आम में कंफ्यूजिंग बनती है। तो इसमें जो मयूर सिंहासन था जो शाहजहां का था, मयूर की आकृति उस पर बनी थी, हीरे जवाहर सोने, तो वो क्या साथ ही किसमें था? दीवाने आम में। तो सी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, दीवाने आम। अगले प्रश्न की तरफ साथी चलते हैं, शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? तो शेख सलीम चिश्ती की जो दरगाह है साथियों वो अजमेर में है। अगला है, बौद्ध मत का सबसे प्राचीन स्तूप कौन सा था? बौद्ध मत का जो सबसे प्राचीन स्तूप माना जाता है साथियों वो अमरावती स्तूप माना जाता है। किसे माना जाता है? अमरावती स्तूप को, बी वाला। अगले प्रश्न के साथियों चलते हैं, किस वैज्ञानिक ने वर्ण की उत्पत्ति प्रकाश से बताई है? तो प्रकाश उत्पत्ति बताने वाले वर्णों के जो वैज्ञानिक थे थे न्यूटन आइजैक थे। कौन थे भैया? न्यूटन आइजैक, सी वाला सही हो जाएगा। अगला आप है आपका शीत वर्ण कौन सा है? शीत मीन्स ठंडा, कह रहा है कि ठंडा रंग कौन सा है? तो इसमें जो ठंडा रंग है साथियों क्या है? हरा है। अगला है, मुर्गे की लड़ाई नामक चित्र किस कलाकार ने बनाया है? तो मुर्गे की लड़ाई जो संबंधित चित्र पूछा जाता है, वेरी वेरी IMPORTANT QUESTION है, तो के के हैबर। कौन आएगा भैया? के के हैबर जी। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलते हैं, तेल रंगों का आविष्कार किसने किया था? कह रहा है कि जो तेल रंग है, तेल रंग उनका आविष्कार किसने किया था? वान आइक बंधु ने। तेल रंगों का जो आविष्कार किए थे वो वान आइक बंधु ने किए थे। तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फ्रेस्को में चित्रण किया जाता है। तो फ्रेस्को में जो चित्रण किया जाता है साथियों, ये भी important question, very very important question है, पूछा जाता है। तो कह रहा है कि किंचित नम भित्ति पर, सूखी भित्ति पर, गीली भित्ति पर, इन सभी पर। तो इनमें आप ध्यान देने वाली बात है कि जो फ्रेस्को चित्रकारी होती थी दो प्रकार से होती थी। एक सूखी भित्ति पर होती थी तो उसको हम क्या करते थे, फ्रेस्को सिक्को बोलते थे। तो एक होता है फ्रेस्को बुनो जो गीली दीवार पर होता है। तो इसमें सूखी भित्ति दिया है, गीली भित्ति दिया है, लेकिन एक किंचित नम भित्ति दे दिया और इन सभी। तो इसी से प्रश्न क्या हो जाएगा, सिर्फ गीली भित्ति वाला सही होगा, तो आपको सी वाला लगाना होगा, नहीं तो आंसर गलत हो जाएगा। अगला है, कौन सा तत्व खड़ांग का नहीं है? तो देखिए रूप भेद प्रमाण ये सूत्र आपको याद होगा, तो इसमें भाव हो गया, प्रमाण हो गया, लवण योजना है, लेकिन संतुलन नहीं है इस सूत्र में। तो ये आपका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले प्रश्न के साथ ही चलते हैं, कला का उद्गम किस मानवीय भावना का परिचायक है? तो इसमें क्या हो जाएगा साथियों, रचना, आनंद, सौंदर्य। तो कला का जो उद्गम होगा क्या हो जाएगा इसका, सौंदर्य होगा साथियों। क्या हो जाएगा, सौंदर्य। तो बी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानसोल्लास नामक ग्रंथ के रचयिता हैं। तो मानसोल्लास नामक जो ग्रंथ के रचयिता है भी IMPORTANT QUESTION है, तो आप इस प्रश्न को देखिए और समझिए कि आपका आंसर कौन सा सही है। तो इसमें क्या हो जाएगा, सोमेश्वर। कौन सा आएगा भैया, सोमेश्वर। अगला है, श्री आर के लक्ष्मण किस रूप में प्रसिद्ध कलाकार हैं?
तो श्री आर के लक्ष्मण किस रूप में प्रसिद्ध कलाकार हैं? साथियों ये चारों ऑप्शन है कार्टूनिस्ट थे। कौन थे ये? श्री आर के लक्ष्मण कार्टूनिस्ट कार थे साथियों। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका बी हो जाएगा। अगला, कालीघाट के चित्रकार क्या कहलाते हैं? तो कालीघाट के चित्रकार को क्या कहा जाता है? पटुआ चित्रकार। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। सांची के स्तूप का निर्माण किस शासक ने करवाया था? कह रहे हैं कि सांची का जो स्तूप है इसको कौन से शासक ने किसके समय में पूर्ण हुआ था? सांची का जो स्तूप था साथियों ये अशोक के समय में बना था। अगला है, पटना शैली के चित्रों में प्रयोग होने वाले रंग पहले नेपाल से मंगाया जाता था, बाद में कहाँ से आने लगे? जो पटना शैली के जो रंग थे ये आते थे नेपाल से, फिर लास्ट में इसको कहाँ से मंगाया गया साथियों? इंग्लैंड से। तो बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं साथियों। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं साथियों। विनय पिटक नामक बौद्ध ग्रंथ किस भाषा में लिखा गया है? तो विनय पिटक नामक जो बौद्ध ग्रंथ है साथियों ये पाली भाषा में लिखा गया है। किस भाषा में लिखा गया है? पाली भाषा में लिखा गया है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। गांधार कला शैली की मूर्तियों का प्रभाव प्रदर्शित होता है। तो कार्य गांधार कला शैली की मूर्तियों का जो प्रभाव प्रदर्शित होता होता है किसमें? तो इसमें जो आपका सही आंसर हो जाएगा साथियों चाहेगा बी हो जाएगा, यूनानी में। किसमें हो जाएगा? यूनानी कला से। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। महाबलीपुरम के रथ मंदिरों से संबंध निम्न से किसका था? तो महाबलीपुरम के जो रथ मंदिर बने थे साथियों, चारों ऑप्शन आपको दिखाया गया। तो इसमें जो राइट आंसर होगा पल्लव वंश के शासकों द्वारा महाबलीपुरम का रथ मंदिर बना था। निम्न में से कौन सा हिमाऊकालीन चित्रकार नहीं है? इसमें चार ऑप्शन दिया है, पूछ रहा है कि हिमाऊ, हिमाऊ के समय का कौन सा इसमें चित्रकार नहीं है। तो इसमें क्या हो जाएगा? अब्दुल समद। कौन थे भैया? अब्दुल समद। ये दो चित्रकार हिमाऊ अपने साथ लेके आया था। तो अब्दुल समद सिराजी और एक थे, उनका नाम ध्यान नहीं है। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलेंगे। अगला प्रश्न है आपका, मेहंदी लोक कला भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो मेहंदी सबसे ज़्यादा कहाँ लगाया जाता है, यह कला कहाँ की है मेहंदी रसमाली? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा साथी हो जाएगा डी, राजस्थान। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। युधिष्ठिर की स्वर्ण यात्रा नामक चित्र किसकी रचना है? युधिष्ठिर की जो स्वर्ण यात्रा नामक चित्र बनाया था किसने बनाया है? तो ये चालीस प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा साथियों वो क्या हो जाएगा? नंदलाल बोस। युधिष्ठिर की जो स्वर्ग यात्रा नामक चित्र बनाए थे नंदलाल बोस जी बनाए। अगला है, महात्मा बुद्ध को गृह त्यागते हुए जनता की किस गुफा में दिखाया गया है? तो जो गुफा संख्या होगी क्या हो जाएगी साथियों? सोलहवीं गुफा संख्या हो जाएगी, यानी कि उत्तर आपका डी सही है। सोलहवीं गुफा में महात्मा बुद्ध को गृह त्याग करते हुए दिखाया गया है। अगला प्रश्न है, गुप्तकालीन मेहरौली स्तंभ किस धातु का बना है? कह रहा है कि गुप्तकालीन जो मेहरौली लौह स्तंभ है किस धातु का बना है? तो लौह मीन्स लोहा, तो ये साथियों लोह धातु का बना है, जिस पर आज भी जंग लगने का कोई प्रमाण नहीं मिला है। अगला है, मतलब इतना सॉलिड लोहा है। किशनगढ़ के किस चित्रकार ने एक स्वतंत्र चित्रकला शैली का विकास किया है? तो निहाल चंद जो थे ये स्वतंत्र शैली का विकास करने वाले थे, निहाल चंद किशनगढ़ से। अगला है, चित्रकला के लिए विख्यात बादामी की गुफाओं की संख्या कितनी है? तो बादामी जो गुफाएं साथियों मिली हैं चित्रकला से वो चार गुफाएं। कितनी गुफाएं बादामी में? चार। अगला, चित्रकला की पाल शैली का विकास भारत के किस क्षेत्र में हुआ है? तो पश्चिमी बंगाल में हुआ है। पाल शैली का पश्चिमी बंगाल हो जाएगा इसका आंसर। अगला है, पुरी का जगन्नाथ मंदिर किसे समर्पित है? तो पुरी का जो जगन्नाथ मंदिर, चारों ऑप्शन आप देखिए इसमें, तो इसमें से जो था पुरी का जगन्नाथ भाई श्री कृष्ण, बलराम और सुभद्रा से संबंधित था। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है, भारतीय कला का स्वर्ण युग कौन सा कहलाता है? तो चार ऑप्शन दिया है, कह रहा है कि भारतीय कला का स्वर्ण युग कौन सा कहलाता है, कौन सा सन कहलाता है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा? चार सौ से लेकर सातवीं सदी ईसा पूर्व वाला पहला आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न साथियों, स्तूप किसकी विशेषताएं बताते हैं? तो स्तूप जो होता है भाई ये वास्तुकला का नमूना है, वास्तुकला बताता है। स्तूप में क्या होता है, पत्थर की इमारतें टाइप गोला बनाया जाता है चंद्राकार, तो ये वास्तुकला की इमारतें होती हैं। अगला है, मथुरा की मूर्तिकला पर किसका प्रभाव दिखाई देता है? तो मथुरा कला जो थी वह गांधार शैली से संबंधित है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा सी हो जाएगा। अगले प्रश्न तरफ चलते हैं मित्रों, अजंता शैली को गुप्त शैली के नाम से संबोधित किया था। कह रहा है कि अजंता शैली को गुप्त शैली के नाम से संबोधित किए थे, क्यों किए थे भाई? ये फारसी ब्राउन। किसने किया था? फारसी ब्राउन, भी सही हो जाएगा। जैन शैली की पश्चिम भारतीय शैली किस विद्वान का मत है? जैन शैली को पश्चिमी भारतीय शैली किसने कहा था? तो ये हो जाएगा इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आनंद कुमार स्वामी, जो थे जैन शैली को पश्चिमी भारतीय शैली कहे थे आनंद कुमार स्वामी। अगले प्रश्न में हम चलेंगे, अजंता की चित्रकारी किस शैली पर आधारित है? अजंता की जो चित्रकारी है देव शैली पर आधारित है। किस शैली पर आधारित है साथियों? देव शैली पर। अगला प्रश्न है आपका, कंदरिया कितने रूप में उत्कीर्ण हुआ है? कंदरिया मंदिर जो है कितने वर्गों में उत्कीर्ण हुआ है?
तो इस प्रश्न का जो आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा? बी, नौ सौ में। कंदरिया मंदिर में कितने रूप चित्र हुए हैं? नौ सौ चित्र मिले हैं कंदरिया मंदिर से। अगले प्रश्न की तरफ साथ ही चलते हैं। सित्तनवासल की गुफा की खोज का श्रेय किसे प्राप्त है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा साथियों प्रोफेसर दुर्बील हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? प्रोफेसर दुर्बील जी होंगे। अगला प्रश्न है साथियों, भीमबेटका से प्राप्त होने वाले चित्र अधिकतर किस रंग के बने हुए हैं? तो भीमबेटका से जो अधिकतर चित्र मिले हुए लाल रंग के बने हुए हैं। अगला प्रश्न है साथियों, लेह क्षेत्र लद्दाख में प्रागैतिहासिक चित्रों के केंद्र कौन से हैं? तो क्या हो जाएगा? लाउदियार, लखुनिदियार जो है ये सी वाला ऑप्शन जो है यही इसका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पुनरुत्थान स्कूल की शैली ने प्राचीन परंपराओं और रूढ़ियों को किस तरह अपनाया? तो इस प्रश्न में आप देखिए कौन सा उत्तर आपका सही होता है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा आकृत चित्रण। क्या हो जाएगा साथियों? आकृत चित्रण, ये वाला। अगला, प्रकाश की मात्रा सबसे अधिक किस रंग में होती है? तो इसमें जो होगा कभी कभी कंफ्यूजिंग होता है, कभी पीला आंसर बताता है तो कभी लाल बताता है। तो इसमें जो साथियों आपका होगा क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, पीला। अगला, लिथोग्राफी की खोज किसने की थी? लिथोग्राफी की जो खोज की थी अलेक सेनफेल्डर महोदय ने किए थे। Alex Seinfeld, very very important question है साथियों सभी। अगले चलते हैं, मैसूर राज्य संग्रहालय कहाँ स्थित है? मैसूर राज्य संग्रहालय जो है साथियों है बेंगलुरु में है। कहाँ भैया? बेंगलुरु में। इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ए हो जाए। अगला है, भावेश सान्याल की कृति कौन सी है? भावेश सान्याल की जो है कृति है स्नान और संगीतज्ञ। क्या हो जाएगा? स्नान और संगीतज्ञ होगा। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलते हैं। ललित कला महाविद्यालय लखनऊ की स्थापना कब हुई थी? तो ललित कला महाविद्यालय लखनऊ की स्थापना जो हुई थी साथियों कितने वर्ष में हुई थी, आप इसको देखिए बताइए जल्दी से। इसका जो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ तेरह में। कब हुई थी साथियों? उन्नीस सौ तेरह में। अगला है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ललित कला महाविद्यालय लखनऊ की स्थापना करी थी उन्नीस सौ तेरह में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डाउनलोड करेंगे आप। अनाज की ओसाई नामक चित्र किसने बनाया था? तो अनाज ओसाते हुए जो चित्र बनाए थे सतीश गुजराल थे। कौन थे साथियों? सॉरी सॉरी राम किंकर बैज थे। कौन थे इसके? राम किंकर बैज जी हो जाएंगे। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलते हैं। कंपनी शैली का दूसरा नाम क्या है? कंपनी शैली का जो दूसरा नाम है उस शैली का क्या नाम है? तो पटना शैली। कंपनी शैली को हम क्या कहा नाम देते हैं भैया? पटना शैली। दूसरा नाम पटना शैली है। अगला है fine art in India and Ceylon नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो बीसेंट स्मिथ जी हैं। कौन है साथियों? बीसेंट स्मिथ जी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यदि आकृति में अधिक झुकाव आ जाए तो उसे कहा जाता है?
तो क्या कहा जाता है? अतिभंग। क्या कहा जाता है साथियों? अतिभंग कहा जाता है। अगला, ललित कलाओं के दायरे में कलाएं आती हैं। तो ललित कला के अंतर्गत पांच कलाएं आती हैं। कितनी कलाएं आती हैं साथियों? पांच। अगला, धूमिल प्लस धूमिल बराबर श्याम प्लस श्वेत वर्ण चित्र हैं, तो ये किसके हैं? तो ये हो जाएगा सघनता के। किसके हैं साथियों? सघनता के। इसमें जो राइट आंसर होगा आपका सघनता हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलेंगे। प्रकाश की हरी, लाल तथा बैंगनी मुख्य रंगतों को मिला दिया जाए तो ये परिवर्तित हो जाएंगे। किसमें परिवर्तित हैं? तो ये ये जो प्रकाश में परिवर्तित हो जाएंगे साथियों, इसका सफेद प्रकाश होगा। क्या हो जाएगा? सफेद। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, अजंता की गुफा में पदार्पण बुद्ध का चित्र किसमें है? किस गुफा संख्या में है? तो गुफा संख्या एक में अजंता पदार्पण बोधिसत्व का जो चित्र है गुफा संख्या एक में, सी वाला ऑप्शन सही है। अगला साथियों, जिसमें एक श्रेणी या जाति के रंग विद्यमान हो वह कहलाते हैं, तो क्या कहलाएंगे? इसका जो आंसर होगा वो समीपवर्ती वर्ण कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? समीपवर्ती वर्ण। अगला है, भीमबेटका गुफाएं कहाँ स्थित? भीमबेटका गुफाएं जो है साथियों मध्य प्रदेश में उपस्थित है। अगले प्रश्न पर चलेंगे। इनमें से कौन सी पोथी अपभ्रंश शैली में चित्रित नहीं हुई है? कह रहे कौन सा पोथी है जो अपभ्रंश शैली में चित्रित नहीं हुई? तो इसमें क्या आ जाएगा? बाल गोपाल स्तुति। क्या होगा देख के आप बताइए। इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा बाल गोपाल स्तुति हो जाएगा, जो अपभ्रंश शैली में चित्रित नहीं है। अगला, प्रागैतिहासिक काल की कला के चित्रों का मुख्य आधार क्या है? तो इसमें क्या आ जाएगा साथियों? शिकार के दृश्य। ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, शिकार के दृश्य है इसमें। अगला है, पाल शैली के चित्रों में भवनों की क्या विशेषता है? पाल शैली के चित्रों में भवनों की क्या विशेषता है? तो पाल शैली में जो भवन बनते थे साथियों अलंकृत भवन बनते थे। कैसे बनते थे? सॉरी सॉरी स्तंभ युक्त भवन होते थे। पाल शैली के जो भवन बनते थे स्तंभ युक्त भवन बनते थे। ये वाला ऑप्शन सही है। अगला है, सिंधु घाटी सभ्यता तथा संस्कृत काल के चित्र किन वस्तुओं पर मिलते हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता तथा संस्कृत की बात कर रहे हैं ना, तो ठप्पों पर। किस पे मिलेंगे साथियों? ठप्पों पर मिलेंगे। अगले प्रश्न पर चलेंगे। जोगी मारा की गुफा में दूसरे पैनल में किसका चित्रण किया गया है? न घूमते पशुओं को देखिए, उड़ते हुए पक्षियों को, वृक्षों के नीचे बैठी आकृतियों को। तो इसमें देखिए कौन सा आंसर आपका सही होगा? तो इसमें जो आपका आंसर सही होगा सी होगा, वृक्ष के नीचे बैठी आकृतियों का। अगले प्रश्न के चलेंगे। अजंता के चित्रकारों ने किस परिप्रेक्ष्य को उचित समझा है? कह रहा है कि किस परिप्रेक्ष्य को उचित समझा है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा साथियों शारीरिक। क्या हो जाएगा? शारीरिक परिप्रेक्ष्य को उचित समझा है। अगला है, मेवाड़ शैली का प्रमुख केंद्र था। मेवाड़ शैली का जो प्रमुख केंद्र हो जाएगा साथियों क्या हो जाएगा? उदयपुर। क्या हो जाएगा? उदयपुर।
ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। मेवाड़ शैली के जो प्रमुख केंद्र था उदयपुर था। अगला है किस चित्रण शैली के अधीन बनी ठनी चित्रित की गई थी? तो किशनगढ़ शैली में। किसमें साथियों? किशनगढ़ शैली में। अगला प्रश्न स्क्रीन आपके सामने है, पाल स्कूल पेंटिंग में धार्मिक चित्र किसके जीवन पर आधारित है? तो कहा रहा है कि धार्मिक जो चित्र बनते थे किसके ऊपर आधारित थे? पाल शैली में। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा? कृष्ण के ऊपर आधारित है। किसके ऊपर? कृष्ण के ऊपर ये चित्र आधारित है। अगला है किस सम्राट के संरक्षण में अब्दुल अब्दुल हसन ने चित्रकार के रूप में कार्य किया था? तो अब्दुल हसन ना, अब्दुल हसन जो थे भैया ये क्या थे? जहांगीर के समय के मुख्य चित्रकार माने जाते हैं। अगला है प्रागैतिहासिक शिला चित्रों का विषय क्या था? आखेट, पशु पक्षी, युद्ध, ये सभी। इस प्रश्न का जो राइट हो जाएगा आंसर ये सभी वाला हो जाएगा। अगले प्रश्न है राजस्थानी शैली का उदय हुआ था। राजस्थानी शैली का उदय कब हुआ था साथियों? तो ये हो जाएगा आपका, देखिए बताइए इस प्रश्न को उत्तर आप भी और डाउनलोड करते चलिए। इस प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा सोलहवीं सदी। क्या हो जाएगा साथियों? सोलहवीं सदी में। अगले प्रश्न की तरफ साथियों चलते हैं। राजस्थानी शैली हो गया ना सोलहवीं सदी में। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं साथियों, जोगी मारा की गुफा में किन रंगों का प्रयोग हुआ है? कह रहा है कि जोगी मारा गुफा में किन रंगों का प्रयोग है? तो इस प्रश्न का जो आंसर होगा लाल, काले व सफेद रंगों का प्रयोग जोगी मारा में किया गया, तो इसलिए सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही। अगला, मिट्टी के बर्तन का आविष्कार किस काल में हुआ? मिट्टी के बर्तन का जो आविष्कार हुआ था साथियों ये नवपाषाण काल में हुआ था। कहाँ हुआ था? नवपाषाण। सी वाला ऑप्शन सही है। अगले प्रश्न चलेंगे, कांगड़ा शैली का पोषक था तो राजा संसार चंद थे। कौन थे? राजा संसार चंद। अगला है महाकवि रविंद्रनाथ का जन्म हुआ था तो कब हुआ था? दो मई अठारह सौ इक्यासी को। इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा साथियों बी हो जाएगा, दो मई अठारह सौ इक्यासी को रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म। अगला है जगदीश मित्तल का जन्म हुआ था। जगदीश मित्तल का जो जन्म हुआ था दोस्त ये कब हुआ था? उन्नीस सौ पच्चीस में। कब हुआ था? उन्नीस सौ पच्चीस में। अगला प्रश्न है हड़प्पा संस्कृति किस देश से संबंधित है? हड़प्पा संस्कृति जो है किस देश से संबंधित? ये है पाकिस्तान, ओ सॉरी भारत से, पाकिस्तान नहीं तो भारत से संबंधित हड़प्पा है, भारत से। अगला प्रश्न है साथियों, बी वाला ऑप्शन सही था। औरत एक दृश्य मुख्य चित्र है किसका है? चारों ऑप्शन दिया गया, अवनीनाथ का, नंदलाल के, अवनीनाथ के, यामिनी राय के। तो ये जो प्रश्न होगा रविन्द्रनाथ टैगोर, औरत एक दृश्य, औरत का जो चित्र बनाए थे रविन्द्रनाथ टैगोर जी बनाए थे, सी वाला।
अगला है सन 1907 में कनु देसाई का जन्म हुआ था। कनु देसाई का जो जन्म हुआ था कहाँ हुआ था? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा? सी, गुजरात में। कनु देसाई का जो जन्म हुआ था गुजरात में हुआ था। उत्तर प्रदेश में गोबर से दीवार पर चित्रित की जाती है तो क्या सांझी क्या बनाई जाती है भैया? दीवार, दीवार पर गोबर से लिपाई करके सांझी चित्र बनाया जाता है। अगला प्रश्न है, लोक कला की दृष्टि से बंगाल के प्रसिद्ध हैं। लोक कला की दृष्टि से बंगाल के जो प्रसिद्ध हैं वो क्या हैं? देखिए बताइए आप भी। तो लोक कला की दृष्टि से जो बंगाल से संबंधित वो क्या है? पटुए चित्र। क्या है भैया? पटुए। डी वाला ऑप्शन सही है। अगला बसोली कला के चित्रों का विषय क्या है? तो बसोली कला के चित्रों का जो विषय है क्या है साथियों? सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक, सांस्कृतिक। क्या है? धार्मिक होगा। क्या हो जाएगा? धार्मिक। बी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम। भारतीय कसीदा नामक पुस्तक किसकी है? ना वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन, भारतीय कसीदा नामक पुस्तक है, पुस्तक किसकी है? तो इस प्रश्न का उत्तर आप जल्दी से देने का प्रयास करें। देखिए इस प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा जगदीश मित्तल जी होंगे। कौन होंगे साथी? जगदीश मित्तल। अगला प्रश्न है, राजस्थान में दिवाली के अवसर पर विशेष रूप तथा रंगों से कार्य होता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहेंगे साथियों? मंडना। क्या कहेंगे? मंडना कहेंगे। बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यूरोप में कला को कहा जाता है। यूरोप में कला को आर्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? आर्ट। अगला, लंदन में अंतर्राष्ट्रीय कला प्रदर्शनी में कांस्य पदक जीता था, तो कौन जीते थे? के एस कुलकर्णी। कौन जीते थे भैया? के एस कुलकर्णी जीते थे लंदन में कांस्य पदक। अगला है, लोक कलाकार कौन थे? तो कह रहा है कि लोक कलाकार, इसमें से लोक कलाकार कौन है? तो यामिनी राय जी जो थे इनको लोक कलाकार कहा जाता है। तो बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है, मेघदूत का बांग्ला में अनुवाद किया है। कह रहा है कि मेघदूत जो है इसका बांग्ला में किसने अनुवाद किया है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों असित कुमार हलधर जी हो जाएंगे। मेघदूत का बांग्ला में अनुवाद किए थे असित कुमार हलधर जी। अगला प्रश्न है, रूपाली तथा शिल्पकला प्रसिद्ध पुस्तकें हैं। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों नंदलाल। कौन थे भैया? नंद। रूपाली तथा शिल्प का शिल्पकला प्रसिद्ध पुस्तकें किसने लिखे थे? Nandlal ji. Very very important प्रश्न है, इस प्रश्न को भी आप डाउनलोड करेंगे। अगला प्रश्न, जातक कथाओं के चित्र मिलते हैं सिंगरिया में, अजंता में, बाघ में, एलोरा में। जातक कथा के जो चित्र मिलेंगे कहाँ मिलेंगे? अजंता से। कहाँ से मिलेंगे साथियों? अजंता से। महात्मा बुद्ध का एक गढ़ था अजंता, इस काफी चित्र यहाँ से थे। अगला है, रविन्द्रनाथ ठाकुर ने सर्वप्रथम आधुनिक चित्रकला का प्रथम चित्र बनाया जो ये सीख कर आए थे। तो कहाँ से सीख कर आए थे प्रथम चित्र भैया? यूरोप से।
अगला है, शादी विवाह तथा त्योहारों आदि पर रंगोली की रचना होती है। रंगोली की रचना सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? महाराष्ट्र में शादी विवाह के अवसरों पर। तो बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला, मकबूल फिदा हुसैन का जन्म हुआ था। तो मकबूल फिदा हुसैन का जो जन्म हुआ था कब हुआ था? इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों साथियों उन्नीस सौ पंद्रह होगा, डी वाला। भारत कला भवन किस शहर में स्थित है? तो भारत कला भवन जो है साथियों ये कहाँ है? वाराणसी में ना। अगर रहता अगर भारत भवन तो भारत भवन कहाँ जाता है? भोपाल में। तो लेकिन भारत कला बीच में कला आ गया तो वाराणसी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सन अठारह सौ सतासी में बाल कला शब्द का प्रयोग किया था। बाल कला का, तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों कौन जाएंगे? कोरा डोरिक ने। बाल कला शब्द का जो प्रयोग करने वाले थे कोरा डोरिक थे। अगला, कल्प सूत्र का लिपिकार कौन थे? कल्प सूत्र, कल्प सूत्र का जो लिपिकार थे कौन थे? इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा बितपाल। कल्प सूत्र बितपाल। ठीक, अगले प्रश्न के साथियों चलेंगे। पाल स्कूल पेंटिंग को चित्रों में दृश्य चित्र किस ढंग से किया गया है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा साथियों देखिए आप बताइए, दृश्य प्रधान प्राकृतिक अलंकारिक क्या हो जाएगा? अलंकारिक। पाल स्कूल पेंटिंग में अलंकारिक चित्र बनते थे। अगला है, रूप प्रदान करने वाले वाला का अर्थ होता है। रूप प्रदान करने वाले का अर्थ होता है चित्रकला, स्थापत्य कला, रूप प्रद का, मानवीकृत का, क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का जो राइट आंसर सी रूप प्रद का होगा। अगला है, चित्र के वे सभी तत्व जिनका संबंध विषय वस्तु से पहचान कराने से है कहलाता है, क्या आ जाएगा? प्रमाण क्या होगा बताइए? इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्त क्या हो जाएगा? प्रमाण होगा, बी वाला। अगला, चित्र का वह अंग जो सबसे पहले दर्शक को ध्यान आकृष्ट कराता है, क्या हो जाएगा? वर्ण। क्या हो जाएगा साथियों? वर्ण। वर्ण सबसे चित्रकला में सबसे पहले हमको रंग देखते हैं, लाल पीला नीला जो वर्ण तो उसी पर हमारी निगाहें सबसे पहले जाता है। अगला है, कुल्लू शैली के प्रमुख चित्रकार रहे। कुल्लू शैली के जो प्रमुख चित्रकार होंगे सजनू और भगवान होंगे। कौन होंगे भैया? सजनू और भगवान, तो बी हो जाएगा कुल्लू शैली के। अगला है, हुसैन किस ग्रुप के संस्थापक सदस्य थे? कारक एम एफ हुसैन किस ग्रुप के संस्थापक? तो इसमें हो जाएगा प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के सदस्य थे एम एफ हुसैन जी, सी वाला। अगला है, कुल्लू शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो देखिए कह रहे कुल्लू शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से देखिए कौन है। तो जेसी फ्रेंच महोदय। कौन है साथियों? जेसी फ्रेंच महोदय।
अगला है, कालीघाट के मुख्य चित्रकार रहे हैं। देखिए very very most important question है, आप बताइए इसमें से। तो कालीघाट के जो मुख्य चित्रकार होंगे साथियों कौन हो जाएंगे? एन सी घोष व के सी घोष जी, मुख्य चित्रकार पूछा है, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा। अगला है, दक्षिण भारत के बेल्लारी के प्रागैतिहासिक शैल चित्रों का परिचय किसने दिया था? यब घासेट, एंडरसन, अजीत घोष, अमरनाथ दत्त। देखिए कौन होंगे इसमें से? इसमें हो जाएगा यफ जो घासेट है, यफ फासेट है। कौन है भैया? यफ फासेट महोदय। अगला है, जय मंगला क्या है? जय मंगला देखिए चारों ऑप्शन दिया गया है, तो क्या है जय मंगला बताइए आप इसको। जय मंगला क्या हो गया? यशोधर पंडित की कामसूत्र का टीका है जय मंगला, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पर चलेंगे साथियों, कामसूत्र का अनुमानित समय क्या है? कह रहा है कि जो कामसूत्र का समय है वो कौन सा समय था, बताइए। इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्त क्या हो जाएगा? ईसा से 600 वर्ष पूर्व कामसूत्र का अनुमानित समय बताया गया है। अगला, बौद्ध कला के प्राचीन चित्र कहाँ मिलते हैं? बौद्ध कला के जो प्राचीनतम चित्र मिलते हैं अजंता और बाघ में, भीमबेटका संगम ना। तो बौद्ध कला से जो अजंता और बाघ हो क्या आ जाएगा साथियों? अजंता और बाघ, ए वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला प्रश्न है, आप देखिए बताइए, रंगत की निम्न मान प्रदर्शित करती है? आकांक्षा, अवसाद, हरितमा, प्रसन्नता। तो क्या बताती है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अवसाद। क्या हो जाएगा साथियों? अवसाद। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द पृथक है? देखिए चार शब्द इसमें दिया गया, रेखा, रूप, पोत, सामंजस्य। तो क्या इसमें से गलत है? इसमें से जो गलत होगा असंबंध, जिसका क्या हो जाएगा? सामंजस्य का। किसका? सामंजस्य ना। रूप, रेखा, पोत एक है लेकिन सामंजस्य अलग हो जाएगा। प्रथम प्रिंटिंग प्रेस कहाँ बनी? कह रहा है कि प्रथम प्रिंटिंग प्रेस जो थी, थी कहाँ बनी थी? मुंबई में, दिल्ली में, हैदराबाद में, कोलकाता में। तो कहाँ बनी थी प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना जो है थी साथियों कहाँ थी? कोलकाता में। ये रहा आज का प्रैक्टिस सेट चार, जिसमें very very most most important question 125 थे। तो साथियों आज यहीं पे ख़त्म होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक सब्सक्राइब करिए ताकि हमारा दूसरा वीडियो आप जैसे हम डालें आपके पास पहुंच जाए और आप अपनी तैयारी को बेहतर बनाएं। तो चलते हैं दोस्त, उम्मीद है कि आप अच्छी तरीके से तैयारी कर रहे हैं और सफलता आपको निश्चित ही निश्चित मिलेगी। तो चलते हैं साथियों, जब तक हमारा नेक्स्ट वीडियो आपके बीच आता तब तक ले best of luck, so thank you, धन्यवाद।